हाय गाइज, आज बात करेंगे हेड क्या होता है उसके बारे में। हेड तो what is head? Head refers to the current state of your repository. तो करंट स्टेट होता है उसको रेफर करता है ये। It is a reference to the most recent commit that you have made and it's typically the parent of the next commit that you will create. मतलब जो क्रिएट करेंगे उसका पेरेंट माना जाता है। तो जो आपने रिसेंटली मोस्ट रिसेंट commit किया होगा उसको ये रेफर करता है। थोड़ा सा स्टेटमेंट यहाँ आपको कंफ्यूजिंग लगेगा, वो जो आपका क्लियर हो जाएगा आगे चल के। You can think of the head as a pointer to a branch in your repository history. तो रिपोजिटरी हिस्ट्री में जो आपका अभी वर्किंग ब्रांच होगा उसको ये पॉइंट कर रहा होता है। ऐसा इसीलिए कहते हैं because when you create a new commit, Git updates the head to the point to the new commit and the new commit becomes the new head of the branch. Okay, so इसीलिए लगता है कि ब्रांच को ये पॉइंट कर रहा होता है। तो होता ये है कि जब आप कोई न्यू commit करते हैं, कोई अगर आपने नया commit किया तो Git अपडेट करता है हेड पॉइंट को न्यू commit पे। जो हेड हमारा होता है वो न्यू commit पे पॉइंट कर रहा होता है, तो न्यू commit हमारा बन जाता है new head of the branch. So ये है पूरा इसका कि हेड क्या है। हेड जो हमारा ब्रांच होता है उसको पॉइंट कर रहा होता है। एक्चुअली वो commit जो मोस्ट रिसेंट commit होता है उसको पॉइंट कर रहा होता है, लेकिन अल्टीमेटली वो ब्रांच को पॉइंट करता हुआ हमें दिखाई देता है। तो दोस्तों इतना ही इसमें, इसमें कुछ खास है नहीं, कमांड वगैरह दिखाने के लिए है नहीं, तो इसको ध्यान में रखिए। और जब भी हेड में बोलूँ तो आपको ध्यान में रखना है कि या तो वो ब्रांच को पॉइंट करता हुआ कर रहा है उसकी मैं बात कर रहा हूँ करंट, या फिर जो रिसेंट मोस्ट रिसेंट commit है उसको रेफर कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो आपको ये ध्यान में रखना है। मतलब मैं मतलब पूरी कम्युनिटी जो GitHub जो यूज़ करते हैं सभी कम्युनिटी की मैं बात कर रहा हूँ, तो आपको ध्यान में रखना है। अभी इसमें इतना ही है। और आपने मेरे अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।